Welcome student. तो हमारे पास एक पी ब्लॉक का क्वेश्चन है, पास्ट ईयर JEE Main 2021 के अंदर इसको पूछा गया है। क्वेश्चन देखो कुछ इस तरह से, तो oxide without nitrogen nitrogen bond, ऐसा कौन सा ऑक्साइड है कि जिसके अंदर नाइट्रोजन नाइट्रोजन बॉन्ड एब्सेंट है। तो यहाँ पे हर एक का स्ट्रक्चर ड्रॉ करना बहुत इंपॉर्टेंट है। स्ट्रक्चर ड्रॉ करेंगे तो बहुत सारी बातें क्लियर हो जाएंगी, बॉन्ड आपको समझ में आएगा, ऑक्सीडेशन स्टेट समझ में आएगा, हाइब्रिडाइजेशन समझ में आएगा, बॉन्ड एंगल समझ में आएगा। तो स्ट्रक्चर निकालना बहुत इंपॉर्टेंट है। चलो अभी यहाँ पे क्वेश्चन का हर एक ऑप्शन का यहाँ पे हम क्या करते हैं, स्ट्रक्चर ड्रॉ करते हैं। देखो अभी ये जो पहला ऑप्शन है N2O, तो इसका स्ट्रक्चर यहाँ पे दो स्ट्रक्चर है, तो दोनों स्ट्रक्चर को यहाँ पे हम ड्रॉ करेंगे। देखो पहले स्ट्रक्चर कुछ इस तरह से है। देखो पहले स्ट्रक्चर के अंदर यहाँ पे देख सकते हैं नाइट्रोजन ने चार बॉन्ड बनाए, इसके ऊपर जो मिडल वाला नाइट्रोजन इसके ऊपर प्लस चार्ज आएगा, और ऑक्सीजन जब भी एक बॉन्ड बनाता है तो इसके ऊपर यहाँ पे एक माइनस चार्ज है। तो टोटल स्ट्रक्चर यहाँ पे जो है वो कुछ इस तरह से रहेगा। यहाँ पे नाइट्रोजन नाइट्रोजन बॉन्ड तो बिल्कुल दिख रहा है, तो इसका रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर ड्रॉ करेंगे तो भी उसके अंदर आपको यही नजर आएगा। ठीक है, ड्रॉ करेंगे अभी। यहाँ पे भी देख सकते हैं ये स्ट्रक्चर उसका रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर है, इसके अंदर भी देख सकते हैं आप यहाँ पे नाइट्रोजन नाइट्रोजन यहाँ पे बॉन्ड है। तो ये दोनों स्ट्रक्चर आपस में एक रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर है। चलो ऑप्शन नंबर बी के अंदर जाते हैं अभी। अभी देखो N2O4 का स्ट्रक्चर भी बहुत अभी यहाँ पे हम ड्रॉ करेंगे, बहुत ही आसान स्ट्रक्चर है। देख सकते हैं यहाँ पे नाइट्रोजन नाइट्रोजन यहाँ पे कोऑर्डिनेट बॉन्ड बना चुका है यहाँ पे, और यहाँ पे एक डबल बॉन्ड है कुछ इस तरह से। बाकी यहाँ पे आपका और दूसरा नाइट्रोजन यहाँ पे ड्रॉ कर सकते हैं, यहाँ पे भी डबल बॉन्ड है और यहाँ पे एक कोऑर्डिनेट बॉन्ड है। तो यहाँ पे अभी देख सकते हैं नाइट्रोजन नाइट्रोजन यहाँ पे भी आपको बॉन्ड दिखाई दे रहा है। ठीक है, तो यहाँ पे बीच वाला नाइट्रोजन के ऊपर प्लस चार्ज आएगा, इसके ऊपर माइनस चार्ज आएगा, इसके ऊपर प्लस चार्ज, इसके ऊपर माइनस चार्ज। ठीक है, तो यहाँ पे भी नाइट्रोजन नाइट्रोजन बॉन्ड दिखाई दे रहा है। चलो ऑप्शन नंबर सी के अंदर जाते हैं। देखो अभी N2O3 के अंदर कैसा रहेगा, N2O3 का स्ट्रक्चर कुछ इस तरह से देख सकते हैं। यहाँ पे नाइट्रोजन, यहाँ पे नाइट्रोजन नाइट्रोजन बॉन्ड आएगा, और यहाँ पे आप देख सकते हैं इसका स्ट्रक्चर, यहाँ पे डबल बॉन्ड ओ लिखेंगे, इसकी यहाँ पे एक लोन पेयर आएगी, और यहाँ पे टोटल पांच इलेक्ट्रॉन है, एक दो तीन चार, तो एक इलेक्ट्रॉन यहाँ पे शेयर हो जाएगा। दूसरा जो नाइट्रोजन है अभी यहाँ पे और दो ऑक्सीजन बचे, इसका मतलब यहाँ पे डबल बॉन्ड ऑक्सीजन है, और बचा हुआ ऑक्सीजन यहाँ पे कोऑर्डिनेट बॉन्ड के थ्रू है। तो यहाँ पे पांचों इलेक्ट्रॉन हो गए इस नाइट्रोजन के। देखो एक दो तीन, तीन कोवलेंट बॉन्ड के अंदर आ रहे, और ये जो लोन पेयर थी वो कोऑर्डिनेट बॉन्ड के अंदर आ रही। तो इसके ऊपर प्लस चार्ज, इसके ऊपर माइनस चार्ज, तो यहाँ पे भी नाइट्रोजन नाइट्रोजन बॉन्ड तो दिखाई दे रहा है। ठीक है, चलो अभी ऑप्शन नंबर डी के अंदर जाते हैं। अभी N2O5 का स्ट्रक्चर कैसे ड्रॉ करेंगे, देखो नाइट्रोजन है यहाँ पे, नाइट्रोजन, और यहाँ पे पांच ऑक्सीजन है, तो यहाँ पे नाइट्रोजन नाइट्रोजन दोनों के बीच यहाँ पे एक ऑक्सीजन है, और यहाँ पे डबल बॉन्ड, यहाँ पे कोऑर्डिनेट बॉन्ड, यहाँ पे भी सेम इसी तरह से यहाँ पे डबल बॉन्ड और यहाँ पे कोऑर्डिनेट बॉन्ड। ठीक है, तो ये रहेगा इस तरह से स्ट्रक्चर। यहाँ पे पॉजिटिव चार्ज आएगा, यहाँ पे नेगेटिव चार्ज आएगा, यहाँ पे पॉजिटिव चार्ज। नाइट्रोजन जब भी कोऑर्डिनेट बॉन्ड बनाएगा तो समझ लो यहाँ पे पॉजिटिव चार्ज आएगा। तो नाइट्रोजन का एक कोऑर्डिनेट बॉन्ड तो फिक्स है, तो इसका मतलब उसके ऊपर पॉजिटिव चार्ज आना फिक्स है। कोऑर्डिनेट बॉन्ड तभी बनाएगा जब वो यहाँ पे तीनों कोवलेंट बॉन्ड बना के चौथा बॉन्ड की तरफ जाएगा, तो एक कोऑर्डिनेट बॉन्ड रहेगा। तो यहाँ पे नाइट्रोजन नाइट्रोजन कोई बॉन्ड नहीं है, तो यहाँ पे वही तो पूछा है हमें। तो oxide without nitrogen nitrogen bond, without nitrogen nitrogen bond, तो फिर यहाँ पे हमारा आंसर क्या आएगा? Option number D is a correct answer. इसके अंदर नाइट्रोजन ऑक्सीजन नाइट्रोजन बॉन्ड है, तो हमारा आंसर आएगा option number D is. I hope understand explanation, thank you. Yes welcome student. तो हमारे पास एक पी ब्लॉक का पास्ट ईयर JEE Main 2021 का एक क्वेश्चन है। देख सकते हैं क्वेश्चन कुछ इस तरह से, number of S double bond O, तो S double bond O bond present in sulphurous acid, peroxodisulphuric acid and यहाँ पे पायरोसल्फ्यूरिक एसिड, इनके बीच सल्फर ऑक्सीजन डबल बॉन्ड किसके अंदर कितने। तो सबसे पहले इसके अंदर हमें समझना ये पड़ेगा इनके स्ट्रक्चर। तो स्ट्रक्चर को समझे तो उसके अंदर हमें पता चलेगा कि यहाँ पे एस डबल बॉन्ड ओ कितने। चलो वन बाय वन यहाँ पे समझते हैं। सल्फरस एसिड का स्ट्रक्चर क्या होता है। देखो अभी यहाँ पे सल्फरस एसिड का फॉर्मूला यहाँ पे कुछ इस तरह से हम लिखेंगे H two S O three. तो इसका स्ट्रक्चर ड्रॉ करें। देखो सल्फरस एसिड का स्ट्रक्चर यहाँ पे कुछ इस तरह से, ये बीच वाली जो है ये लोन पेयर है, ये लोन पेयर। इसका हाइब्रिडाइजेशन की बात करें तो एक दो तीन चार, इसका हाइब्रिडाइजेशन आएगा एस पी थ्री। तो यहाँ पे आपका पिरामिडल शेप यहाँ पे मिलेगा इसका एस पी थ्री डिस्टॉर्टेड यहाँ पे बोल सकते हैं टेट्राहेड्रल। चलो अभी यहाँ पे एस डबल बॉन्ड ओ एक है, तो यहाँ पे दो ऑप्शन तो कट गए अभी, तो ऑप्शन ए और ऑप्शन सी तो कट गया। चलो अभी नेक्स्ट यहाँ पे देख सकते हैं पैराक्सोडाइसल्फ्यूरिक एसिड। तो पैराक्सोडाइसल्फ्यूरिक एसिड का यहाँ पे फॉर्मूला देख सकते हैं H two H two S two O O eight है यहाँ पे, ठीक है। तो H two S two O eight, तो इसका स्ट्रक्चर यहाँ पे हम समझेंगे तो यहाँ पे पता चलेगा कि यहाँ पे इसका स्ट्रक्चर के थ्रू समझेंगे एस डबल बॉन्ड ओ कितने। चलो तो सबसे पहले यहाँ पे दो सल्फर ड्रॉ करेंगे। चलो यहाँ पे दो सल्फर ड्रॉ करेंगे, उसके अंदर यहाँ पे दो हाइड्रोजन है, इसका मतलब यहाँ पे OH लिखेंगे, OH लिखेंगे, और उसके पहले यहाँ पे S डबल बॉन्ड O, यहाँ पे ऑक्सो एसिड के अंदर तो एक डबल बॉन्ड और एक OH, यहाँ पे ये बात तो फिक्स होती है। तो हमारे पास सल्फर खत्म हो चुका है, हाइड्रोजन खत्म हो चुका है, अभी बचा है हमारे पास ओनली एंड ओनली ऑक्सीजन। तो अभी यहाँ पे हमारे पास ऑप्शन आठ है, तो आठ में से यहाँ पे चार तो गए, अभी बचे ओनली चार। तो यहाँ पे बात करेंगे, देखो यहाँ पे डबल बॉन्ड, यहाँ पे डबल बॉन्ड, तो यहाँ पे बचेंगे अभी पैरोक्सो है, पैरोक्सो इसका मतलब है पेरोक्साइड लिंकेज है। पेरोक्साइड लिंकेज के अंदर हम बात क्या करेंगे, देखो यहाँ पे ऑक्सीजन ऑक्सीजन सिंगल बॉन्ड, तो ये देख सकते हैं पैरोक्सी लिंकेज है। तो यहाँ पे ये भी बात समझना बहुत जरूरी है कि पैरोक्सी लिंकेज किसके अंदर है। तो अभी नाम है पैरोक्सी, तो इसका मतलब ऑक्सीजन ऑक्सीजन सिंगल बॉन्ड यहाँ पे फिक्स है। चलो अभी यहाँ पे समझते हैं एस डबल बॉन्ड ओ कितने यहाँ पे, एक दो तीन चार, चार है। तो चार यहाँ पे किसके अंदर आ रहे, दोनों के अंदर आ रहे, चार तो दोनों के अंदर आ रहे, ठीक है। तो इसका मतलब है तीसरा भी स्ट्रक्चर पता होना बहुत जरूरी है, ठीक है। चलो थर्ड देखो, अभी इसका फॉर्मूला जो है कुछ इस तरह से H two S two O seven, ठीक है। तो अभी इसका स्ट्रक्चर ड्रॉ करेंगे। अभी स्ट्रक्चर कुछ इस तरह से देखो, इसके अंदर समझना एक ही बात है कि एक ऑक्सीजन कम है, तो यहाँ पे जो पैरोक्सी लिंकेज के अंदर दो ऑप्शन आ रहे हैं उसमें से एक ऑप्शन कम करना है, बाकी स्ट्रक्चर आपको एज इट इज रखना है, ठीक है। तो यहाँ पे देख सकते हैं बाकी स्ट्रक्चर हम बिल्कुल भी चेंज नहीं करेंगे, बिल्कुल भी चेंज नहीं करना है, ठीक है। तो यहाँ पे देख सकते हैं ये स्ट्रक्चर यहाँ पे कुछ इस तरह से आएगा, तो यहाँ पे ये देख सकते हैं। तो चलो यहाँ पे कोई भी, यहाँ पे एक ऑप्शन कम किया है तो ऊपर वाला स्ट्रक्चर नीचे वाले स्ट्रक्चर यहाँ पे सेम आएगा। यहाँ पे बात करें कि एसिडिक हाइड्रोजन की, तो यहाँ पे एसिडिक हाइड्रोजन देख सकते हैं इसके अंदर दो है, मोर इलेक्ट्रोनेगेटिव को कनेक्ट एसिडिक हाइड्रोजन जो होते हैं ऑक्सीजन को कनेक्ट है तो चारों एसिडिक हाइड्रोजन आएंगे। तो वो एक्चुअली पूछा नहीं है हमें, खाली यहाँ पे एस डबल बॉन्ड ओ कितने वो आइडेंटिफाई करना है देखना है, एक दो तीन चार, तो यहाँ पे, यहाँ पे भी चार है। तो चलो यहाँ पे हमारा आंसर जो आ रहा है कि यहाँ पे ऑप्शन डी के अंदर दिखाई दे रहा है, यहाँ पे हमें पूछा है एस डबल बॉन्ड ओ ये हर एक स्ट्रक्चर के अंदर कितना है। तो पहले स्ट्रक्चर के अंदर एक है, दूसरे स्ट्रक्चर के अंदर चार है, तो यहाँ पे एस डबल बॉन्ड ओ पहले के अंदर एक है, दूसरे के अंदर एस डबल बॉन्ड ओ यहाँ पे चार है, और एस डबल बॉन्ड यहाँ पे भी क्या है चार। तो हमारा आंसर यहाँ पे क्या आएगा, option number four is the correct answer. I have understand explanation, thank you. Welcome student. तो हमारे पास यहाँ पे पी ब्लॉक का एक पास्ट ईयर JEE Main 2021 का क्वेश्चन है। क्वेश्चन कुछ इस तरह से देखो, which one of the following form mainly when red phosphorus is heated in sealed tube at 803 Kelvin. तो आपको रेड फास्फोरस को हीट करने के बाद कौन सा यहाँ पे फॉर्म मिलने वाला है, 803 केल्विन पे यहाँ पे एक्सपेरिमेंट करना है। चलो यहाँ पे देखेंगे, देख सकते हैं अभी रेड फास्फोरस को यहाँ पे हम हिट करेंगे, रेड फास्फोरस को यहाँ पे हम हिट करेंगे, रेड फास्फोरस।
रेड फास्फोरस को। तो रेड फास्फोरस को यहाँ पे हीट करेंगे कितने टेम्परेचर को, तो 803 केल्विन पे जब हीट करेंगे तो यहाँ पे अल्फा रे ध्यान में रखना है, अल्फा फास्फोरस यहाँ पे आपको मिलेगा, मतलब अल्फा ब्लैक। तो अल्फा जो है अल्फा ब्लैक, तो अल्फा और बीटा दोनों भी होते हैं यहाँ पे, तो आपको अल्फा ब्लैक मिल रहा है, अल्फा ब्लैक। तो यहाँ पे एनसीईआरटी के अंदर डायरेक्ट लाइन दी है, देखो यहाँ पे ब्लैक फास्फोरस के दो फॉर्म है, ब्लैक फास्फोरस के यहाँ पे एक अल्फा फॉर्म है और एक बीटा ब्लैक है। तो alpha black phosphorus is form when red phosphorus is heated in sealed tube. Direct यहाँ पे लाइन दी है, तो एनसीईआरटी की डायरेक्ट यहाँ पे लाइन दी है कि यदि आप रेड फास्फोरस को हीट करेंगे सील्ड ट्यूब के अंदर एट 803 केल्विन पे, तो हमें यहाँ पे क्या मिलेगा, एक अल्फा फास्फोरस मिलेगा। तो इसको डायरेक्ट एनसीईआरटी से उठाया गया है। तो इनऑर्गेनिक का हर क्वेश्चन को आपको एनसीईआरटी से, एनसीईआरटी के अंदर एकदम लाइन के अंदर मिलेगा, ठीक है, चाहे वो स्ट्रक्चर हो, चाहे वो कोई आपका थ्योरेटिकल क्वेश्चन हो, चाहे वो रिएक्शन हो, ठीक है। चलो तो यहाँ पे हमारा आंसर क्या आएगा, अल्फा रे ध्यान में रखना है, alpha ray, alpha ray, alpha ray, alpha ray का मतलब यहाँ पे आप बोल सकते हैं कि अल्फा ब्लैक रेड फास्फोरस है, ठीक है। तो यहाँ पे हमारा आंसर क्या आएगा देख सकते हैं। तो यहाँ पे रेड फास्फोरस को सील ट्यूब के अंदर 803 केल्विन पे अल्फा ब्लैक फास्फोरस मिलेगा। तो यहाँ पे हमारा आंसर आएगा option number D is the correct answer. I hope understand explanation, thank you. Yes welcome student. तो यहाँ पे हमारे पास एक पी ब्लॉक का पास्ट ईयर JEE Main 2021 का एक क्वेश्चन है। चलो क्वेश्चन देखते हैं। In polythionic acid H two S X O six और एक्स की वैल्यू यहाँ पे 3 से लेके 5 तक यहाँ पे ले सकते हैं दिया है। तो ऑक्सीडेशन स्टेट पूछा है यहाँ पे कि सल्फर की ऑक्सीडेशन स्टेट कितनी है। चलो तो यहाँ पे पहले तो पॉलीथायोनिक एसिड का स्ट्रक्चर के बारे में यहाँ पे समझते हैं। देखो H two S X O six का इसका स्ट्रक्चर कैसे ड्रॉ करेंगे, तो पहले तो सल्फर को यहाँ पे ड्रॉ करेंगे। अभी थायोनिक एसिड के अंदर जो भी सल्फर का नंबर यहाँ पे, ये वो सब सल्फर यहाँ पे एस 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 बॉन्ड से कनेक्ट है। तो यहाँ पे ऐसा, यहाँ पे फॉर एग्जांपल समझेंगे कि यहाँ पे एक एस की जो वैल्यू है यहाँ पे 3 है या 4 है, कुछ भी ले सकते हैं यहाँ पे 3 4, तो एक 4 की यहाँ पे मैं ड्रॉ करता हूँ। तो यहाँ पे आपको समझ में आएगा हाइड्रोजन 2 है, इसका मतलब 2 ओ एच यहाँ पे है, तो यहाँ पे एक ओ एच ड्रॉ करेंगे, बाकी यहाँ पे डबल बॉन्ड ओ ड्रॉ करेंगे। तो डबल बॉन्ड ओ यहाँ पे देख सकते हैं 4 हो गए और 2 बच्चे हैं, तो इस तरह से रहेगा। तो ये S की वैल्यू यहाँ पे 4 लेंगे, यहाँ पे आप लिख सकते हैं S की वैल्यू यहाँ पे कितनी है 4, 3 भी लिख सकते हैं, 3 के अंदर खाली एक S कम हो जाएगा, 5 के अंदर और एक S यहाँ पे ऐड करेंगे।
तो यहाँ पे जो भी सल्फर है, बीच वाले जो भी सल्फर है वो यहाँ पे उनकी ऑक्सीडेशन स्टेट ज़ीरो रहेगी। यहाँ पे ये जो सेंट्रल सल्फर है ये वाला, तो यहाँ पे इन सल्फर की ऑक्सीडेशन स्टेट निकालते हैं। देखो यहाँ पे plus one, plus two, plus three, plus four, plus five, तो इसकी यहाँ पे प्लस फाइव है, इसकी भी यहाँ पे क्या है, प्लस फाइव है। और बीच वाले जो भी सल्फर आएंगे वो यहाँ पे जीरो ऑक्सीडेशन स्टेट रहेगी। यहाँ पे बीच में जो भी सल्फर आएंगे उसकी ऑक्सीडेशन स्टेट यहाँ पे क्या आएगी, जीरो आएगी। तो यहाँ पे पॉसिबिलिटी क्या हो सकती है, एक तो प्लस फाइव हो सकती है और जीरो हो सकती है। तो यहाँ पे कौन किसके अंदर आ रहा है देखो, तो यहाँ पे जीरो और प्लस फाइव, तो यहाँ पे ऑप्शन डी के अंदर आ रहा है। तो फिलहाल ये जो स्ट्रक्चर मैंने ड्रॉ किया है एस फोर लेके, यहाँ पे आप एस थ्री लेके भी स्ट्रक्चर ड्रॉ कर सकते हैं कुछ इस तरह से देखो। तो इसके अंदर भी देख सकते हैं ये जो सल्फर है यहाँ पे उसकी प्लस फाइव आएगी, तो plus one, plus two, plus three, plus four, plus five, तो इसकी यहाँ पे प्लस फाइव आएगी, समझ रहे ना। तो इसका तो प्लस फाइव आएगा, तो इसका प्लस फाइव आएगा, इसका भी प्लस फाइव आएगा ये सल्फर, और बीच वाला सल्फर का यहाँ पे जीरो आएगा, तो इसका जीरो आएगा। तो यहाँ पे मैंने एस का नंबर तीन लिया है, तो यहाँ पे पांच भी लेंगे तो और एक एस भी यहाँ पे बीच में ऐड हो जाएगा, कुछ इस तरह से रहेगा पांच के केस में। तो यहाँ पे भी वही सीन आपको दिखेगा, सेंट्रल जो है यहाँ पे ऑक्सीजन से जोड़ा सल्फर, यहाँ पे प्लस फाइव दिखाएगा, प्लस फाइव, और बीच वाले सल्फर सल्फर के साथ ही कनेक्ट है, तो ये सल्फर जीरो, सल्फर जीरो, ये सल्फर भी जीरो। तो यहाँ पे जीरो और प्लस फाइव, यहाँ पे तो हमारा आंसर यहाँ पे क्या हो जाएगा, यहाँ पे option number D is a correct answer. तो I have understand the explanation, thank you. Yes welcome student. तो यहाँ पे हमारे पास एक पी ब्लॉक का पास्ट ईयर JEE Main का क्वेश्चन है। चलो क्वेश्चन यहाँ पे देखते हैं, number of non ionizable hydrogen atom present in the final product. तो यहाँ पे उन्होंने फाइनल प्रोडक्ट पूछा है, नॉन आयोनाइजेबल हाइड्रोजन एटम कितने फाइनल प्रोडक्ट के अंदर, किसका हाइड्रोलिसिस करना है, PCl5 का हाइड्रोलिसिस करना है। देखो अभी इस क्वेश्चन से हमें यहाँ पे ये पता चलेगा कि यहाँ पे कि कितना हमें एनसीईआरटी की लाइन को स्टिक रहना है। तो एकदम एनसीईआरटी के लाइन टू लाइन हम रीड करेंगे तो अभी आप हर एक पी ब्लॉक हो या एस ब्लॉक हो, हाइड्रोजन, इन्होंने का कोई भी क्वेश्चन हो तो यहाँ पे आपको एनसीईआरटी एकदम बाय हार्ट करना है, ठीक है। तो इसका एक जीता जाता है एग्जाम्पल ये क्वेश्चन है। चलो यहाँ पे देखेंगे कि एनसीईआरटी के अंदर इसको कहाँ पे दिया है, कैसे दिया है, कैसे लाइन दिया है, वो यहाँ पे देखेंगे, ठीक है। देखो यहाँ पे PCl5 के बारे में क्या है, यहाँ पे एनसीईआरटी के अंदर इसको प्रॉपर्टीज के अंदर देखेंगे PCl5 के कंटेंट के अंदर, तो PCl5 एक येलोइश वाइट पाउडर है और यहाँ पे and in moist air it hydrolyse, तो मॉइस्ट कंडीशन में ये क्या हो जाता है, हाइड्रोलाइज हो जाता है। तो पहले तो यहाँ पे POCl3 मिलता है, तो यहाँ पे रिएक्शन के थ्रू देख सकते हैं PCl5 का H2O के साथ यहाँ पे POCl3 मिल गया, तो POCl3 एक बार मिल गया तो यहाँ पे फिर POCl3 का के साथ यहाँ पे वाटर की फिर से रिएक्शन होने के बाद यहाँ पे H3PO4 यहाँ पे मिल जाता है, यहाँ पे देख सकते हैं H3PO4 मिल जाता है। तो यहाँ पे बोला है कि POCl3 and finally get converted into phosphoric acid, finally get converted. तो यहाँ पे भी देखो final product obtained from, from the hydrolysis of PCl5, मतलब यहाँ पे इसका फाइनल हाइड्रोलिसिस का प्रोडक्ट ऐसा पूछा है कि वो फॉस्फोरिक एसिड है। तो देखो यहाँ पे सेंटेंस के अंदर भी फाइनल प्रोडक्ट है, यहाँ पे भी फाइनल प्रोडक्ट दिया है, तो एकदम लाइन मैच हो रही है। तो एकदम लाइन टू लाइन हमें एनसीईआरटी को कैसे करना है, ठीक है। तो चलो अभी यहाँ पे H3PO4 ये हमारा एक फाइनल प्रोडक्ट है, तो चलो इसको ड्रॉ करेंगे। अभी H3PO4 इसको ड्रॉ करेंगे, इसका स्ट्रक्चर ड्रॉ करेंगे तो बीच में सेंटर में कौन आएगा, यहाँ पे फास्फोरस आएगा। ऑक्सी एसिड है, इसका मतलब यहाँ पे P double bond O यहाँ पे आएगा, और यहाँ पे OH है, तो यहाँ पे H कितने, तीन है, और यहाँ पे ऑक्सीजन चार है, तो यहाँ पे इसके अंदर हम चार ऑप्शन लिखेंगे देखो, ठीक है। तो देख सकते हैं यहाँ पे P double bond O एक हो गया, POH ये दूसरा, तीन हाइड्रोजन है, इसका मतलब तीन यहाँ पे OH और एक डबल बॉन्ड O। तो यहाँ पे देख सकते हैं तीनों हाइड्रोजन यहाँ पे देख सकते हैं नॉन आयोनाइजेबल है, ये तीनों हाइड्रोजन आयोनाइजेबल है, सॉरी आयोनाइजेबल। तो यहाँ पे तीनों हाइड्रोजन जो है, all three hydrogens, all three hydrogens, hydrogens are ionizable, तीनों के तीनों हाइड्रोजन जो है वो आयोनाइजेबल है, ठीक है। तो आयोनाइजेबल हाइड्रोजन, तो यहाँ पे नॉन आयोनाइजेबल पूछा है, तो यहाँ पे नॉन आयोनाइजेबल की बात करेंगे तो नॉन आयोनाइजेबल में कितना आएगा, नॉन आयोनाइजेबल हाइड्रोजन। तो नॉन आयोनाइजेबल हाइड्रोजन के अंदर यहाँ पे आएगा, तो कौन सा नॉन आयोनाइजेबल मतलब नॉन एसिडिक, इसको बोलेंगे नॉन एसिडिक। तो यहाँ पे सबके सब एसिडिक है, तो ये तो सबके सब एसिडिक हाइड्रोजन है, because ये मोर इलेक्ट्रोनेगेटिव को कनेक्ट है, तो सबके सब एसिडिक है, तो उन्होंने नॉन एसिडिक पूछा है। नॉन आयोनाइजेबल का मतलब क्या है, नॉन एसिडिक। तो नॉन एसिडिक कितना है, तो यहाँ पे जीरो आंसर आएगा। तो यहाँ पे हमारा आंसर क्या आएगा, answer number A is the correct answer. I understand explanation, thank you. Yes welcome student. तो हमारे पास ये क्लास 11 का ग्रुप 13 p Block का एक JEE Main 2019 के अंदर आया हुआ एक पास्ट ईयर का क्वेश्चन है। तो चलो बहुत ही बढ़िया क्वेश्चन है, क्वेश्चन को सॉल्व करेंगे। यहाँ पे एक डाइबोरेन है, डाइबोरेन मतलब बी टू एच सिक्स, तो इसका रिएक्शन हुआ है किसके साथ, O2 के और H2O के साथ। इंडिपेंडेंटली रिएक्शन हुई है, मतलब दो अलग रिएक्शन है। बी टू एच सिक्स की O2 के साथ एक रिएक्शन लिखना है और बी टू एच सिक्स की वाटर के साथ यहाँ पे एक रिएक्शन है, तो इंडिपेंडेंटली यहाँ पे रिएक्शन हुई है। तो फाइनल प्रोडक्ट क्या है, तो दो अलग रिएक्शन है तो दो अलग प्रोडक्ट यहाँ पे होंगे। तो चलो यहाँ पे रिएक्शन को समझते हैं और एनसीईआरटी में ये कहाँ पे दिया है ये भी इसको समझेंगे। चलो चलो अभी यहाँ पे देखते हैं, डायबोरेन एक कलरलेस कंपाउंड है, हाईली टॉक्सिक गैस है, उसका बॉइलिंग पॉइंट 180 केल्विन है। और डायबोरेन की रिएक्शन ऑक्सीजन के साथ, यहाँ पे देख सकते हैं डायबोरेन बी टू एच सिक्स की रिएक्शन किसके साथ करेंगे, O2 के साथ करेंगे। तो यहाँ पे एकदम हाईली एक्सोथर्मिक रिएक्शन देख सकते हैं। यहाँ पे diborane catches fire spontaneously upon the exposure to the air. तो ऑक्सीजन के साथ जब भी रिएक्शन होती है तो एकदम हाई अमाउंट ऑफ एनर्जी बाहर जाती है, देख सकते हैं burn in oxygen releasing enormous amount of energy, बहुत ज्यादा एनर्जी यहाँ पे बाहर जाती है। तो क्या मिल जाता है यहाँ पे देख सकते हैं, बी टू ओ थ्री मिल जाता है, ऑक्साइड मिल जाता है। तो यहाँ पे रिएक्शन लिखेंगे, यहाँ पे जो मिल रहा है आपको बी टू ओ थ्री मिल रहा है, प्लस यहाँ पे वाटर मिल रहा है और बहुत ज़्यादा एनर्जी मिल रही है, बहुत ज़्यादा एनर्जी मिल रही है, 1976 किलो जूल की लगभग यहाँ पे एनर्जी मिल रही है कि जो बहुत ज़्यादा है, मतलब एक एक्सोथर्मिक रिएक्शन है, इसको हम एक्सोथर्मिक रिएक्शन बोलेंगे। तो हमें पूछा इतना ही है कि यहाँ पे बी टू एच सिक्स की ऑक्सीजन के साथ रिएक्शन होने के बाद यहाँ पे क्या मिलेगा। तो पहले तो मिलेगा आपको बी टू ओ थ्री, तो यहाँ पे बी टू ओ थ्री कहाँ पे, तो दो ऑप्शन के अंदर है, बी और ए। चलो यहाँ पे सेकंड देखते हैं, वाटर के साथ रिएक्शन हो जाएगा तो क्या हो जाएगा। तो देखो वाटर के साथ रिएक्शन कुछ इस तरह से बी टू एच सिक्स प्लस यहाँ पे वाटर के साथ रिएक्शन हो गया। अभी फिलहाल रिएक्शन को हम बैलेंस नहीं कर रहे, ओनली उसका रिएक्टेंट क्या है, प्रोडक्ट क्या है। तो यहाँ पे आपको क्या मिल रहा है, बी ओ एच टेकन थ्राइस, इसको हम ऐसा लिखते हैं, यहाँ पे H three B O three boric acid मिल रहा है, प्लस यहाँ पे H two, H two gas मिल रहा है, यहाँ पे H two gas, H two gas. तो यहाँ पे देख सकते हैं most of the higher borane also spontaneously flammable in airs, borane are readily hydrolyse, एकदम इंपॉर्टेंट, बोरेन जो होते हैं वो एकदम फटाक सा हाइड्रोलाइज हो जाते हैं और बोरिक एसिड के अंदर उनका कन्वर्जन हो जाता है। This is the boric acid, तो ये है boric acid, this is the boric acid, boric acid. तो यहाँ पे बोरिक एसिड मिल गया। तो हमें यहाँ पे बी टू, यहाँ पे बी टू ओ थ्री और बोरिक एसिड, ऐसा यहाँ पे ऑप्शन के अंदर देखना है। तो option B is a correct answer. I hope understand the explanation. Thank you. Yes, welcome student. तो हमारे पास यहाँ पे ग्रुप 13 का पास्ट ईयर का क्वेश्चन है, JEE Main 2019 के अंदर आया हुआ। तो बहुत ही बढ़िया क्वेश्चन है, क्वेश्चन को रीड करेंगे तो यहाँ पे पूछा है correct statement among the 1 to 3 regarding group 13 elements oxide. तो हमारे पास यहाँ पे तीन स्टेटमेंट दिए ग्रुप 13 के ऑक्साइड के बारे में। तो ग्रुप पहले तो ग्रुप 13 के ऑक्साइड्स यहाँ पे हमें देखने, क्या देखने ऑक्साइड्स। तो ग्रुप 13 के एलिमेंट कौन कौन से होते हैं? तो सबसे पहला एलिमेंट होता है बोरॉन, उसके बाद होता है एल्यूमिनियम, उसके बाद होता है गैलियम, उसके बाद होता है इंडियम, उसके बाद होता है थैलियम। तो ये जो एलिमेंट है इसमें से कौन से ऑक्साइड है कि जो यहाँ पे एसिडिक है, कौन से है कि जो एम्फोटेरिक है, कौन से है बेसिक है, तो यहाँ पे पता करेंगे। तो इसके लिए हमें एक एनसीईआरटी का एकदम लाइन टू लाइन क्वेश्चन यहाँ पे फ्रेम हो चुका है। तो एक लाइन कहाँ पे एनसीईआरटी के अंदर उसको हम देखेंगे। चलो तो अभी यहाँ पे एनसीईआरटी की यहाँ पे लाइन ही डायरेक्ट पेस्ट कर देते हैं। चलो तो यहाँ पे देख सकते हैं कि बोरॉन ये जो ग्रुप 13 है इनकी रिएक्शन ऑक्सीजन के साथ हो जाती है, तो यहाँ पे E2O3 नाम का ऑक्साइड यहाँ पे मिल जाता है। तो इसमें से यहाँ पे देखेंगे nature of this oxide varies down the group. Boron trioxide जो होता है वो एसिडिक नेचर का होता है। तो चलो यहाँ पे बोरॉन का जो ऑक्साइड होता है वो होता है यहाँ पे एसिडिक। और क्या क्या होता है देखेंगे। उसके बाद होता है रिएक्ट विथ, यहाँ पे वो एसिडिक होता है और वो बेस के साथ यहाँ पे रिएक्ट हो जाने के बाद यहाँ पे ऑक्साइड्स मिल जाता है मेटल बोरेट नाम का। ठीक है, तो वो बेस के साथ रिएक्शन कर रहा है। उसके बाद का ये प्रोडक्ट है। अभी यहाँ पे बाद में एल्यूमिनियम और गैलियम जो ऑक्साइड है ये एम्फोटेरिक नेचर के, तो ये हो गया हमारे लिए एक इम्पोर्टेंट स्टेटमेंट। पहले तो ये हो गया, यहाँ पे देख सकते हैं बोरॉन का ये हो गया हमारा एसिडिक। एल्यूमिनियम और गैलियम का देखेंगे, aluminium oxides of aluminium and gallium amphoteric, तो ये पहला तो स्टेटमेंट करेक्ट है, दूसरा भी स्टेटमेंट करेक्ट है। चलो oxides of indium and thallium, तो इंडियम और थैलियम के जो ऑक्साइड्स होते हैं वो बेसिक नेचर के, यहाँ पे तीसरा स्टेटमेंट। तो देखेंगे अभी यहाँ पे एनसीईआरटी के अंदर इसको क्या बोला है, इंडियम और थैलियम ये जो होते हैं वो बेसिक, तो ये हो गया हमारा तीसरा स्टेटमेंट। तो तीनों स्टेटमेंट यहाँ पे एकदम परफेक्ट है, तीनों स्टेटमेंट एकदम करेक्ट है। तो यहाँ पे oxides of indium and thallium are basic nature, तो all three statement are correct statement. तो किस ऑप्शन के अंदर यहाँ पे दिखाई दे रहा है, देखो यहाँ पे देखेंगे तो यहाँ पे ऑप्शन नंबर बी के अंदर दिखाई दे रहा है। I hope understand the explanation, thank you. Yes welcome student. तो हमारे पास यहाँ पे एक पी ब्लॉक का ग्रुप 17 का पास्ट ईयर JEE Main 2021 का क्वेश्चन है। बहुत ही बढ़िया क्वेश्चन है, एनसीईआरटी के अंदर इसको डायरेक्टली लाइन के अंदर दिया हुआ है। देखो क्वेश्चन रीड करेंगे, एक्वारीजिया जो होता है यहाँ पे उसके अंदर नोबल मेटल जो होते हैं लाइक यहाँ पे गोल्ड है, प्लेटिनम है, ये डिसॉल्व हो जाते हैं। तो उस दौरान कौन सा गैस यहाँ पे इवॉल्व हो जाता है उस प्रोसेस के अंदर, ठीक है। तो चलो यहाँ पे देखते हैं अभी एनसीईआरटी के अंदर इसको कहाँ पे दिया है। चलो तो कितना एनसीईआरटी को बाहर लाइन टू लाइन करना है यहाँ पे पता चलेगा अभी।
तो चलो सबसे पहले हम समझते हैं एक्वारिजिया होता क्या है। एक्वारिजिया एक ऐसा पार्ट है कि जिसके अंदर थ्री पार्ट जो होता है, three part, three part of concentrated HCl and one part of concentrated HNO3। तो ये बाय वॉल्यूम है, three volume of HCl and three one volume of HNO3। तो इसको मिक्स करने के बाद यहाँ पे जो भी मिल रहा है उसको बोलना है एक्वारिजिया। तो इसके अंदर क्या हो जाता है, फिर एक बार एक्वारिजिया बन गया तो उसके अंदर नोबल मेटल, नोबल मेटल मतलब नॉन रिएक्टिव मेटल, जैसे कि यहाँ पे गोल्ड है, प्लेटिनम है, ये भी क्या हो जाते हैं, डिजॉल्व हो जाते हैं। तो यहाँ पे रिएक्शन के थ्रू यहाँ पे एक्सप्लेन किया है, देखो कि एयू की यहाँ पे जो नाइट्रेटिंग ये मिक्सचर जो है नोबा एक्वारिजिया, इसके साथ रिएक्शन होने के बाद यहाँ पे एयू यहाँ पे प्लस थ्री ऑक्सीडेशन स्टेट में गया है। देखो यहाँ पे देख सकते हैं एयू जो है प्लस थ्री ऑक्सीडेशन स्टेट में गया है, ये प्लस थ्री और ये माइनस फोर, टोटल हो जाएगा माइनस वन, ठीक है। तो उस दौरान यहाँ पे एनओ, एनओ गैस यहाँ पे इवॉल्व हो रहा है। तो यही तो पूछा है हमें कि इसके दौरान कौन सा गैस यहाँ पे इवॉल्व हो जाता है। तो देख सकते हैं एनओ प्लेटिनम के साथ भी रिएक्शन करेंगे तो वही यहाँ पे P T C L six minus two, तो यहाँ पे पीटी के ऑक्सीडेशन स्टेट भी पता करेंगे। तो यहाँ पे PT plus four oxidation state में चला जाता है P T C L six minus two. तो यहाँ पे भी देख सकते हैं एनओ यहाँ पे जो गैस है वो यहाँ पे इवॉल्व हुआ है। चलो तो यहाँ पे एनओ गैस दोनों भी रिएक्शन के अंदर इवॉल्व हुआ है, वही तो यहाँ पे हमें पूछा है। तो यहाँ पे हमारा आंसर क्या आएगा, ऑप्शन यहाँ पे D is a correct answer. I hope understand the explanation, thank you. Yes welcome student. तो यहाँ पे हमारे पास एक पी ब्लॉक का JEE Main 2021 का एक पास्ट ईयर का क्वेश्चन है। तो इस क्वेश्चन को यहाँ पे सॉल्व करेंगे, देखते हैं क्वेश्चन क्या है। <clears throat> क्वेश्चन ऐसा पूछा है कि ऑन हीटिंग ए, ए नाम का एक कंपाउंड है, इसको हीट किया मतलब थर्मल डिकम्पोजिशन किया है और उससे यहाँ पे बी नाम का गैस मिल गया कि जो एक एयर का कॉन्स्टिट्यूएंट है। तो एयर के तो यहाँ पे दो मेजर कॉन्स्टिट्यूएंट के अंदर यहाँ पे हाइड्रो ऑक्सीजन होता है 21% और 78% नाइट्रोजन होता है। तो या तो ऑक्सीजन मिलना है नहीं तो फिर नाइट्रोजन मिलना है, ये तो बात एकदम पक्का है। This gas when treated with H2 in the presence of catalyst gives another gas C. तो वो जो एयर का कॉन्स्टिट्यूएंट है वो H2 के साथ एक कैटलिस्ट डाल के यहाँ पे तीसरा गैस दे रहा है C, जो एक बेसिक नेचर का है। तो यहाँ पे आपको ऑक्सीजन मिल गया, ऑक्सीजन की रिएक्शन हाइड्रोजन से हो गई तो H2 मिलेगा और वो गैस नहीं है तो फिर यहाँ पे O2 तो कट हो गया। और दूसरा यहाँ पे है कि वो नाइट्रोजन है तो नाइट्रोजन की रिएक्शन H2 के साथ हैबर प्रोसेस के अंदर हमने देखा है अमोनिया मिल जाता है और अमोनिया बेसिक है। तो यहाँ पे A should not be, तो A कौन सा कंपाउंड है, तो स्टार्टिंग कंपाउंड के अंदर यहाँ पे हमें कौन सा कंपाउंड है कि जिसके अंदर नाइट्रोजन गैस नहीं मिल रहा है। तो चलो यहाँ पे हर एक का थर्मल डिकम्पोजिशन करते हैं।
तो पहला जो ऑप्शन है PbNO3 taken twice, तो इसका थर्मल डिकम्पोजिशन करेंगे तो यहाँ पे Pb oxide, lead oxide मिलेगा और ऑक्सीजन गैस मिलेगा। तो यहाँ पे तो मिल रहा है ऑक्सीजन गैस। दूसरा यहाँ पे देखते हैं NH4 taken twice Cr2O7, तो यहाँ पे देखते हैं बी के अंदर, तो बी के अंदर देख सकते हैं ये जो अमोनियम डाइक्रोमेट है, तो इसका थर्मल डिकम्पोजिशन कर, करेंगे तो यहाँ पे N2 gas मिल जाता है जो एयर का कॉन्स्टिट्यूएंट है। और इस N2 की रिएक्शन यहाँ पे किसके साथ हो जाती है देख सकते हैं, N2 की रिएक्शन 3 मोल ऑफ H2 के साथ हो जाती है और यहाँ पे आपको क्या मिल जाता है, और इसके अंदर कैटलिस्ट डालते हैं, क्या आयरन डालते हैं और इसको मॉलिब्डेनम के अंदर डालते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे देख सकते हैं ये जो एयर का कॉन्स्टिट्यूएंट है N2 gas, इसके हाइड्रोजन के साथ reaction in the presence of catalyst iron और प्रोमोटर डाला जाता है मोलिब्डेनम और अमोनिया मिल जाता है यहाँ पे NH3 Haber process है। और इस NH3 जो गैस है ये यहाँ पे क्या दिखाता है, बेसिक नेचर शो करता है। तो NH3 आपको पता है कि लेविस बेस है, ये क्या है, लेविस बेस है। तो इसका वाटर के अंदर डालेंगे तो यहाँ पे क्या मिलता है, अमोनियम हाइड्रोक्साइड मिल जाता है। यहाँ पे देख सकते हैं NH3 का वाटर के अंदर यहाँ पे आयोनाइजेशन हो जाता है NH4 plus OH minus. तो ये वीकली बेसिक है फिलहाल, बट बेसिक है। तो चलो यहाँ पे, यहाँ पे N2 की रिएक्शन H2 के साथ NH3 मिल गया, तो ये NH3 base है। यहाँ पे और कहाँ कहाँ पे N2 मिल रहा है देखो, पहले के अंदर तो N2 नहीं मिल रहा है, तो यहाँ पे A should not be, तो ऐसा कौन सा कंपाउंड है कि जिसके अंदर का जो प्रोडक्ट है वो यहाँ पे N2 gas नहीं है, तो ए के अंदर यहाँ पे वो N2 gas नहीं मिल रहा है, तो यहाँ पे ए तो हमारा आंसर हो जाएगा। फिलहाल चेक करेंगे बाकी का, यहाँ पे बी चेक हो गया, सी का यहाँ पे देखेंगे NH4NO2। अभी ये जो NH4NO2 है, NH4NO2, इसका भी यहाँ पे थर्मल डिकम्पोजिशन यदि हमें करें तो यहाँ पे हमें क्या मिल जाता है देखो, यहाँ पे हमें क्या मिल जाता है NH3 plus H2O। तो यहाँ पे सॉरी NH3 नहीं, N2 plus N2 plus H2O मिल जाता है। तो यहाँ पे अमोनिया मिल जाता है, अमोनिया, और ये अमोनिया फिर H2 के साथ रिएक्शन करके NH3 already यहाँ पे हमने इसको देखा है। और D यहाँ पे देखेंगे बहुत फेमस रिएक्शन है, थर्मल डिकम्पोजिशन, ये जो है सोडियम अजाइड देख सकते हैं। यहाँ पे एक एनसीईआरटी के अंदर एक इंटेक्स क्वेश्चन के अंदर डायरेक्ट ये सॉल्व करके दिया है, थर्मल डिकम्पोजिशन जो है सोडियम अजाइड के साथ करेंगे तो यहाँ पे N2 gas मिल जाता है। तो एक बार N2 gas मिल गया तो H2 के साथ रिएक्शन होना है यहाँ पे हैबर प्रोसेस, तो वो बेस रहेगा। तो फिर यहाँ पे तीन ऑप्शन के अंदर N2 gas मिल रहा है, एक तो B के अंदर N2 gas मिल रहा है, D के अंदर N2 gas मिल रहा है, C के अंदर N2 gas मिल रहा है। तो खाली यहाँ पे ए ऑप्शन के अंदर N2 gas नहीं मिल रहा है, तो वही पूछा है कि किसके अंदर वो जो कंपाउंड है कि जिसका रिएक्शन हाइड्रोजन के साथ होने के बाद हमें एक बेसिक कंपाउंड मिलता है, ऐसा कौन सा कंपाउंड यहाँ पे नहीं है। तो यहाँ पे N2 gas नहीं मिल रहा है, तो यहाँ पे N2 gas नहीं मिल रहा है, तो वही यहाँ पे पूछा है। तो यहाँ पे हमारा आंसर क्या हो जाएगा, answer A is a correct answer. I hope understand the explanation, thank you. Yes welcome student. तो यहाँ पे हमारे पास एक पी ब्लॉक का JEE Main 2021 के अंदर आया हुआ क्वेश्चन है। तो क्वेश्चन देखते हैं यहाँ पे क्या है, in the following reaction product A and B. तो यहाँ पे हमारे पास दो प्रोडक्ट है ए एंड बी करके। तो पहली रिएक्शन यहाँ पे दिया है हमें कुछ इस तरह से, ये फर्स्ट रिएक्शन है, ये सेकंड रिएक्शन है। NaOH और Cl2 की रिएक्शन हुई है और ये जो लिया है हॉट और कॉन्सेंट्रेटेड NaOH लिया हुआ है। तो हॉट NaOH के साथ Cl2 की रिएक्शन हो जाती है तो क्या मिल जाता है, इसको देखेंगे एनसीईआरटी के अंदर। और कैल्शियम हाइड्रोक्साइड की क्लोरीन के साथ रिएक्शन हो जाएगी तो क्या मिल जाएगा। तो यहाँ पे साइड प्रोडक्ट जो मिल रहा है वो एक ड्राई है। तो देखेंगे अभी यहाँ पे इसको देखें रिएक्शन। तो देखो यहाँ पे NaOH की रिएक्शन Cl2 के साथ हॉट और कॉन्सेंट्रेटेड के अंदर यहाँ पे देखे रखा है, NaOH plus Cl2 यहाँ पे मिलता है NaClO3। तो इसको बोला जाता है सोडियम, ये मिल गया आपको सोडियम क्लोरेट। तो पहला तो हो गया NaClO3। तो NaClO3 कहाँ पे मिल रहा है देखो, तो यहाँ पे दो ऑप्शन है बी और डी। चलो नेक्स्ट यहाँ पे देखना पड़ेगा अभी कैल्शियम हाइड्रोक्साइड की क्लोरीन के साथ रिएक्शन करेंगे तो क्या मिल जाता है। यहाँ पे वो भी देख के रखा है यहाँ पे with dry slaked lime it gives bleaching powder. तो यहाँ पे ब्लीचिंग पाउडर मिल रहा है, देख सकते हैं यहाँ पे क्या मिल रहा है, ब्लीचिंग पाउडर। और नीचे ब्लीचिंग पाउडर का एग्जैक्ट कंपोजिशन भी यहाँ पे देख रखा है, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है। तो फिलहाल हम ये कैल्शियम ये जो है सी ए ब्रैकेट के अंदर O H C L taken twice, तो ये प्रोडक्ट यहाँ पे हम जनरली ध्यान में रखते हैं, बट ब्लीचिंग पाउडर का कंपोजिशन यहाँ पे पूरा का पूरा ध्यान में रखना है, ठीक है। तो अभी यहाँ पे कैल्शियम और ये जो है O C L taken twice ये कहाँ पे मिल रहा है देखो, यहाँ पे मिल रहा है देखो। तो N A C L O three तो एक पक्का है, उसके साथ यहाँ पे C A O H C L twice ये मिल रहा है। तो यहाँ पे ऑप्शन डी के अंदर आपको मिल रहा है। I understand the explanation, thank you. Yes welcome student. तो यहाँ पे हमारे पास एक पी ब्लॉक का JEE Main 2019 के अंदर पूछा गया क्वेश्चन है, ग्रुप 14 का क्वेश्चन है। देख सकते हैं कार्बन 16 ये जो है एक कार्बन का एक एलोट्रॉप है, तो उसके अंदर क्या होता है। तो यहाँ पे ऑप्शन के अंदर हेक्सागोन, पेंटागोन्स ऐसे कुछ ऑप्शन दिए, तो हम इसको देखेंगे एनसीईआरटी के अंदर कहाँ पे क्या लिखा है। तो सबसे पहले फुलेरिन इसको बोला जाता है, कार्बन 16 को हम क्या बोलते हैं, कार्बन 16 को हम फुलेरिन बोलते हैं। यहाँ पे सबसे पहले लिखेंगे कार्बन 16 क्या है, फुलेरिन है। तो ये this is the fullerene.
तो ये जो फुलेरिन एक केज लाइक स्ट्रक्चर है, तो एक फुटबॉल का जैसा यहाँ पे जो शेप होता है तो उसका यहाँ पे केज लाइक स्ट्रक्चर, और इसके अंदर देख सकते हैं कि ट्वेल्व फाइव मेंबर्ड रिंग है, तो बारह रिंग ऐसी है, बारह या फिर फाइव मेंबर्ड रिंग है, five membered ring. Five membered को हम क्या बोल सकते हैं, पेंटागोन्स बोल सकते हैं, पेंटागोन्स। तो पेंटागोन्स यहाँ पे है कितने, ट्वेल्व, और यहाँ पे ट्वेंटी जो है, ट्वेंटी, ट्वेंटी यहाँ पे देख सकते हैं, ये सिक्स मेंबर्ड रिंग है, six membered ring, six membered है। इसको हम क्या बोल सकते हैं, हेक्सागोन्स बोल सकते हैं, हेक्सागोन्स। तो ये हो गए हेक्सागोन्स। तो यहाँ पे देख सकते हैं कि यहाँ पे है ट्वेंटी सिक्स मेंबर्ड रिंग की जो हेक्सागोन्स है, और ट्वेल्व फाइव मेंबर्ड रिंग है कि इसको पेंटागोन्स बोला जाता है। और इसके अंदर एक और समझने वाली बात यह है कि जो सिक्स मेंबर्ड रिंग है वो यहाँ पे सिक्स मेंबर के साथ भी फ्यूज हो सकती है, फाइव मेंबर के साथ भी फ्यूज हो सकती है, बट फाइव मेंबर्ड रिंग जो है वो यहाँ पे only fuse with six membered ring. तो five membered ring only six member के साथ है, और यहाँ पे सिक्स मेंबर्ड रिंग दोनों के साथ हो सकती है, सिक्स मेंबर के साथ भी हो सकते हैं, फाइव मेंबर के साथ भी हो सकते हैं। हर कार्बन का यहाँ पे हाइब्रिडाइजेशन जो है एस पी टू है यहाँ पे, और एक पाई बॉन्ड यहाँ पे होता है, इसका मतलब यहाँ पे हर एक कार्बन को तीन कार्बन कनेक्ट रहेंगे, और इसके अंदर के इलेक्ट्रॉन जो होते हैं वो यहाँ पे क्या होते हैं, डीलोकलाइज इलेक्ट्रॉन होते हैं। तो यहाँ पे हमें इतना ही पूछा है कि कितने हेक्सागोन्स है, कितने पेंटागोन्स है। तो यहाँ पे देख सकते हैं ट्वेंटी हेक्सागोन्स और ट्वेल्व पेंटागोन्स। तो यहाँ पे option B is the correct answer. I have understand explanation. Thank you.